आप सभी लोग अच्छे होंगे और अपनी लाइफ बहुत अच्छे से एंजॉय कर रहे होंगे। देखिए, economics lecture series का तीसरा लेक्चर है। इससे पहले दो लेक्चर हो चुका है, जिन लोगों ने नहीं देखा मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, वो लोग जाके वहां से देख सकते हैं। देखिए, लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने डिस्कस किया था कि इकोनॉमिक कंपोनेंट क्या होते हैं, सेक्टर्स ऑफ इकोनॉमी क्या होती है और टाइप्स ऑफ जॉब कितने होते हैं। और आज हम लोग डिस्कस करेंगे economic growth यानी आर्थिक वृद्धि क्या होती है, economic development यानी आर्थिक विकास क्या होता है, sustainable development यानी सतत विकास क्या होता है और inclusive development यानी समावेशी विकास क्या होता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। देखिए, जब हम लोग फर्स्ट लेक्चर पढ़े थे, फर्स्ट लेक्चर में हमने डिस्कस किया था कि हम लोग इकोनॉमी क्यों पढ़ते हैं। तो वहाँ हमने बात करी थी कि इकोनॉमी इसलिए पढ़ते हैं क्योंकि हमारे धरती पर यानी हमारे पृथ्वी पर यानी हमारे पास लिमिटेड रिसोर्सेज हैं, लेकिन हमारी जो आवश्यकताएं हैं वो अनलिमिटेड है। इनको कैसे पूरा किया जाए, क्या मेथड अपनाया जाए, क्या क्या तरीका अपनाया जाए जिससे जो है लिमिटेड रिसोर्स में हम लोग अनलिमिटेड आवश्यकताओं को पूरा कर सकें। ये चैलेंजेस हम लोग ने पढ़ा था। ये फिर से यहाँ पे ये रिपीट मैं कर देता हूँ कि इकोनॉमी की जो चैलेंजेस हैं वो दो चैलेंजेस हैं। पहला तो लिमिटेड रिसोर्सेज में अनलिमिटेड आवश्यकताओं को कैसे पूरा किया जाए, दूसरा डिस्ट्रीब्यूशन या वितरण कैसे किया जाए। तो इसके लिए डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट मॉडल बनाया गया। उसमें कही बात कही गई कि डिस्ट्रीब्यूशन या तो राज्य करे, या तो बाजार करे, या तो दोनों मिलके करे। तो अगर बात हम करें राज्य की यानी गवर्नमेंट की, तो गवर्नमेंट अगर वितरण करेगी यानी कि गवर्नमेंट अगर डिस्ट्रीब्यूशन करेगी तो वो लाभ को महत्व नहीं देगी, लाभ को महत्व नहीं देगी। It means कि वो न्याय उचित वितरण करेगी, यानी कि गरीबों पे ज़्यादा ही ज़्यादा ध्यान देगी, अमीरों पे कम देगी और मुफ्त में कोशिश करेगी वो सब कुछ देने का, जो कि किसी भी देश के लिए ये पॉसिबल नहीं है कि वो मुफ्त में सारी फैसिलिटीज़ अवेलेबल करा सके। इसलिए राज्य डिस्ट्रीब्यूशन करे यानी गवर्नमेंट डिस्ट्रीब्यूशन करे, ये किसी देश के लिए मुमकिन नहीं है। बाजार की बात करते हैं। बाजार यानी प्राइवेट, कोई प्राइवेट अगर डिस्ट्रीब्यूट, कोई प्राइवेट कंपनी या कोई प्राइवेट इंडस्ट्री कुछ प्रोडक्शन करके, उत्पादन करके और उसको फिर डिस्ट्रीब्यूशन वितरण करे, तो ये एक तरह से ये भी नहीं सही, ये सही नहीं होगा। इसलिए नहीं होगा क्योंकि अगर प्राइवेट सेक्टर कोई डिस्ट्रीब्यूशन करती है तो वो अमीरों पे ज़्यादा ध्यान देगी, वो लाभ की बात करेगा, वो लाभ की बात करेगा और जिसके पास पैसे होंगे वो चीज़ ले खरीद पाएगा, जिसके पास नहीं होगा वो नहीं खरीद पाएगा। इसलिए बाजार सिर्फ वितरण करे ये भी संभव नहीं है। राज्य बाजार तंत्र की बात आती है। राज्य बाजार तंत्र में ये होता है कि दोनों, कुछ कुछ पोर्शन ये डिस्ट्रीब्यूट करे, कुछ पोर्शन ये डिस्ट्रीब्यूट करे। तो ऐसे क्या होगा कि मार्केट का जो है वैल्यू भी बना रहेगा, मार्केट का सही रेट प्राइस वगैरह भी सही रहेगा और न्याय उचित वितरण भी हो पाएगा। अमीर और गरीब दोनों के लिए चीज़ें अवेलेबल होगा, है ना, जिसको जो चाहे वो ले सकता है, जिसको जो पसंद है वो ले सकता है। तो इस तरह से तीन मॉडल, डिस्ट्रिक्ट मॉडल में तीन बात कही गई कि या तो गवर्नमेंट वितरण करे, या तो बाजार वितरण करे, या दोनों वितरण करे। हमारे देश में क्या होता है कि राज्य बाजार तंत्र है। यहाँ पे क्या है कि गवर्नमेंट सेक्टर भी है, प्राइवेट सेक्टर भी है। गवर्नमेंट भी प्रोड्यूस करती है और बाजार यानी मार्केट या प्राइवेट सेक्टर भी प्रोड्यूस करती है, और डिस्ट्रीब्यूशन दोनों के द्वारा किया जाता है। और यही सही तरीका भी है, यही सही मेथड भी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए अब है क्वेश्चन कि अर्थव्यवस्था में हमारे राज्य की यानी सरकार की क्या भूमिका है, हमारे राज्य में सरकार की क्या भूमिका है, रोल ऑफ स्टेट और गवर्नमेंट इन इकोनॉमी। देखिए पहला है इकोनॉमिक पॉलिसी बनाना और उसका क्रियान्वयन करना। दूसरा वस्तु और सेवा के उत्पादन और वितरण की भूमिका। कोई इकोनॉमिक पॉलिसी बनाया फिर उसको इम्प्लीमेंट करना, ये सरकार का रोल होता है, ये सरकार की भूमिका है। वस्तु और सेवा का उत्पादन और वितरण की भूमिका, वस्तु का सेवा बहुत सारी गवर्नमेंट कंपनी है वो प्रोडक्शन करती है, उत्पादन करती है और फिर उसको वितरण भी करती है। अगर वितरण राज्य करे यानी सोशलिस्ट इकोनॉमी हो जाएगा, अगर सरकार करेगी वितरण, और अगर कोई प्राइवेट सेक्टर करेगा तो कैपिटलिस्ट इकोनॉमी हो जाएगी, है ना। क्योंकि देखिए सोशलिस्ट और कैपिटलिस्ट पहले भी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। तो जो अगर गवर्नमेंट को वितरण में भूमिका निभाती है तो सोशलिस्ट इकोनॉमी, प्राइवेट अगर वितरण में भूमिका निभाती है तो कैपिटलिस्ट इकोनॉमी, है ना। लोक सेवा या सामाजिक वस्तु के आपूर्तिकर्ता, शिक्षा, स्वास्थ्य, पेयजल, ये सारा भी जो है क्या होता है, इसमें सरकार की भूमिका होती है। शिक्षा, एजुकेशन, स्वास्थ्य, पेयजल। हमारे देश में बेसिकली ना तो सोशलिस्ट इकोनॉमी है और ना तो कैपिटलिस्ट इकोनॉमी है। हमारे देश में क्या है, मिक्स्ड इकोनॉमी है। यहाँ जो है सरकार और प्राइवेट दोनों मिलकर काम करते हैं, है ना। कुछ प्रोडक्शन ये करते हैं, कुछ प्रोडक्शन ये करते हैं, कुछ डिस्ट्रीब्यूशन ये करते हैं, कुछ डिस्ट्रीब्यूशन ये करते हैं। इसलिए सामाजिक न्याय, व्यक्तिगत स्वतंत्रता और आर्थिक कुशलता तीनों का मिशन देखने को हमारे यहाँ मिलता है, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए अब एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग टॉपिक है economic growth. इससे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है, इसको हम लोग अच्छे से समझेंगे। economic growth यानी आर्थिक वृद्धि क्या होता है। देखिए आर्थिक वृद्धि जो है ये एक मात्रात्मक यानी क्वांटिटेटिव कंसेप्ट है और ये क्वांटिटेटिव विकास की बात करता है। जैसे एक इंडस्ट्री है जिसमें मोबाइल फ़ोन बनता है, ठीक है। इस साल मान लीजिए कि 10,000 मोबाइल फ़ोन बना और अगली साल क्या हो गया, ये क्वांटिटी बढ़कर हो गया 20,000 मोबाइल फ़ोन। तो क्या हुआ कि ग्रोथ हो रहा है प्रोडक्शन में, यानी कि 10,000 से सीधे 20,000 हो गया। तो ग्रोथ मतलब होता है प्रोडक्शन में इंक्रीमेंट, प्रोडक्शन में बढ़ाना। प्रोडक्शन जब बढ़ जाए तो ग्रोथ हो रहा है, तो वो क्वांटिटेटिव होता है। हम उस ग्रोथ को, उस उस नंबर्स को काउंट कर सकते हैं, जैसे कि 10,000 से हम 20,000, तो जिसको हम काउंट कर सकते हैं मात्रात्मक क्वांटिटेटिव। और दूसरी बात economic growth में होता है कि जीडीपी में वृद्धि हो, उत्पादन में वृद्धि हो, अभी तो मैं बताया उत्पादन में वृद्धि हो, प्रति व्यक्ति आय per capita income में वृद्धि हो। per capita income होता है कि एक व्यक्ति किसी देश में कितना रुपए पर एनम कमाता है, ठीक है। और दूसरी पांचवी बात है कि आधारभूत संरचना, बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर का विकास हो, नई कंपनी लगे। बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर से मतलब है कि रोड का विस्तार हो, सड़कों का विस्तार हो, एजुकेशन सिस्टम का विस्तार हो, स्कूल लगे, बड़े बड़े हॉस्पिटल बने, बड़े बड़े ऑर्गेनाइजेशन लगे, ये बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर में आता है। नई कंपनी का लगना। तो इतनी बातें जब होंगी तभी हम कह सकते हैं कि किसी देश में economic growth हो रहा है। per capita income, यहाँ पे एक टर्म है per capita income. Per capita income हम लोग कैसे कैलकुलेट करते हैं? per capita income हम लोग कैलकुलेट करते हैं कि किसी देश की जो टोटल इनकम होता है, total income upon total population कर देते हैं तो हम लोग को मिल जाता है per capita income. तो किसी देश में अगर economic growth हो रहा है तो हम लोग बेसिकली ये बात करेंगे कि प्रोडक्शन कितना हो रहा है। प्रोडक्शन जितना ज़्यादा, economic growth उतना ज़्यादा। जीडीपी में वृद्धि, जीडीपी क्या होता है? जीडीपी टर्म में आपको बता देता हूँ, जीडीपी ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट बोलते हैं इसको। इसको अगर डिफाइन करें तो बेसिकली ये बोल सकते हैं कि किसी भी देश के फिजिकल बाउंड्री के अंदर जो एक साल में गुड्स और सर्विसेज की प्रोडक्शन होती है उसी को हम लोग जीडीपी बोलते हैं। The value of goods and services produce in a country in annually, मतलब एक साल में किसी फिजिकल बाउंड्री के अंदर, किसी देश के फिजिकल बाउंड्री के अंदर जो गुड्स और सर्विस का प्रोडक्शन हुआ वो that is known as GDP. I think आप लोग क्लियर हो गए होंगे कि जीडीपी और economic growth में, ये सॉरी economic growth क्या होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आते हैं economic development या आर्थिक विकास। देखिए आर्थिक विकास की बात करते हैं। आर्थिक विकास एक क्वालिटेटिव कॉन्सेप्ट है, मतलब गुणात्मक, जो गुण की बात करता है, क्वालिटी की बात करता है। मान लेते हैं ये एक एग्जांपल से मैं समझाता हूँ। ये एक स्कूल है। इस स्कूल में आज जो सिलेबस बच्चे को पढ़ाया जाता है, जो मेथड्स अपनाया जाता है, जो सिलेबस जो तरीके से पढ़ाया जाता है, उसी तरीके से 5 साल बाद भी और उसी मेथड और उसी सिलेबस को पढ़ाया जा रहा है, तो क्या बच्चों में क्वालिटी इंप्रूव होगा? नहीं होगा। Same teachers, same syllabus, same method, तो बच्चे की क्वालिटी में इंप्रूव नहीं होगा। तो अगर 5 साल बाद सिलेबस में थोड़ा चेंज इन्हेंसमेंट कर दिया, मेथड्स में कुछ इन्हेंसमेंट कर दिया, टीचर्स कुछ अच्छे ले आए, तो बच्चे की जो क्वालिटी है, एजुकेशन क्वालिटी, वो अच्छी हो जाएगी। तो it means अगर ऐसा होता है, क्वालिटी में इंप्रूवमेंट होता है, तो it means कि economic development हो रहा है। मान लीजिए ये एक फैक्ट्री है, यहाँ पर क्या होता है, एक पेन बनता है, पेन की जो क्वालिटी आज है 5 साल बाद भी वही क्वालिटी है, it means कि विकास नहीं हो रहा है, it means कि आर्थिक विकास नहीं हो रहा है। जब पेन की क्वालिटी 5 साल बाद अच्छी हो जाए तो it means कि आर्थिक विकास हो रहा है। देखिए, आर्थिक वृद्धि के साथ आर्थिक विकास हो सकता है, यानी अगर आर्थिक वृद्धि होगी तभी आर्थिक विकास होगा, आर्थिक वृद्धि अगर नहीं होगी तो आर्थिक विकास नहीं हो सकता। तो देखिए, इसमें पहला पॉइंट है कि ये क्वालिटेटिव है। दूसरा है जीडीपी में वृद्धि हो और सामाजिक राजनीतिक विकास हो, सोशियो पॉलिटिकल डेवलपमेंट हो, यानी कि सोशल वेलफेयर की बात हो, जीडीपी में वृद्धि के साथ सोशल वेलफेयर की बात हो, यानी कि वहाँ पे भुखमरी कम होना चाहिए। किसी देश में अगर हम ये कहें कि जीडीपी में वृद्धि के साथ साथ सामाजिक राजनीतिक विकास भी हो रहा है, यानी कि वहाँ पे भुखमरी कम हो रहा है, वहाँ पे बेरोजगारी कम हो रहा है, वहाँ पे सड़कों का विस्तार हो रहा है, वहाँ पे एजुकेशन सिस्टम अच्छा हो रहा है, वहाँ का हेल्थ जो सिस्टम है वो अच्छा हो रहा है, तो ऐसे केस में हम लोग बोलेंगे कि वहाँ का economic development हो रहा है। तीसरा पॉइंट है जीडीपी वृद्धि और जीवन स्तर। जीवन स्तर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसमें कि स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग वहाँ के लोगों का अच्छा होना चाहिए, तभी हम कहेंगे economic development हो रहा है। उसके बाद पोषण स्तर, न्यूट्रिशन लेवल अच्छा होना चाहिए, शिक्षा स्वास्थ्य सुविधा का विस्तार होना चाहिए, लोगों की आय में वृद्धि, per capita income में वृद्धि होनी चाहिए, जीवन स्तर में सुधार के लिए अन्य मानकों का अनुपालन होना चाहिए। तो देखिए, कुल मिलाकर बात यह है कि economic development जब ही होगा जब economic growth होगा, और economic growth के साथ साथ अगर सोशियो पॉलिटिकल डेवलपमेंट होगा तो हम कहेंगे कि वहाँ पे डेवलपमेंट हो रहा है। ठीक है, एक क्वालिटी में जब इन्हेंसमेंट हो जाए economic growth के साथ साथ, it means कि economic development हो रहा है। चलिए आगे फिर अभी डिस्कस करेंगे इसको और अच्छे से आगे बढ़ते हैं। देखिए, अब है कि किसी देश में आर्थिक विकास हो रहा है, इसको हम मेजर कैसे करेंगे, माप क्या है इसका? माप है कि सबसे पहले 1970 में basic need approach World Bank के द्वारा दिया गया, जिसमें यह कहा गया कि अगर किसी देश का जो हर एक व्यक्ति का अगर बेसिक नीड पूरा हो रहा है, it means कि वो देश तरक्की कर रहा है, economic development उस देश में हो रहा है, यानी आर्थिक विकास हो रहा है। जैसे बेसिक नीड में आता है रोटी कपड़ा मकान, हाँ, रोटी कपड़ा मकान शिक्षा स्वास्थ्य, ये सब बेसिक नीड में आता है। ये अगर अच्छे से किसी देश का पूरा हो रहा है, किसी देश के मनुष्य का पूरा हो रहा है, it means वो economic development हो रहा है। ये वर्ल्ड बैंक के द्वारा 1970 में बोला गया। दूसरा पॉइंट, जीवन की भौतिक गुणवत्ता, physical quantity life of index होना चाहिए। लाइफ एक्सपेक्टेंसी वहाँ की अगर अच्छी हो गई किसी देश की, इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट कम हो गया और लिटरेसी रेट अच्छा हो गया, तो it means की economic development हो रहा है। लाइफ एक्सपेक्टेंसी से मतलब है कि जब कोई बच्चा जन्म होता है, जन्म लेता है, तो वो बच्चे कितने साल जिएंगे, ये लाइफ एक्सपेक्टेंसी कहलाता है। वो कितना साल वो जीवित, वो बच्चा जीवन मतलब वो बच्चा जी पाएगा। दूसरा infant mortality rate. Infant mortality rate है कि प्रति 1000 जीवित जन्मे बच्चों पर एक वर्ष से कम उम्र के मरने वाले बच्चों की संख्या।
एक हॉस्पिटल में मान लेते हैं एक वर्ष में 2000 बच्चे की जन्म होता है, बच्चे जन्म लेते हैं, और एक वर्ष में प्रत्येक 1000 में कितने बच्चे मर जाते हैं, ठीक है, कितने बच्चे मर जाते हैं, तो ये हो जाता है इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट। उसके बाद आता है लिटरेसी, यानी कि वहाँ के जो मनुष्य किसी देश के जो लोग हैं वो कितने पढ़े लिखे हैं। उसके बाद आता है तीसरा क्रय शक्ति क्षमता विधि, यानी परचेजिंग पावर पैरिटी मेथड। 1993 में ये IMF द्वारा दिया गया था। IMF क्या है? International monetary fund. इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? इसका हेडक्वार्टर है वाशिंगटन DC, यानी अमेरिका, USA में। और वर्ल्ड बैंक का भी हेडक्वार्टर कहाँ है? Washington DC, USA। देखिए क्रय शक्ति क्षमता विधि है कि किसी देश के मनुष्य के पास किसी चीज़ को खरीदने की पावर कितनी है, मतलब कितना ताकत रखता है, वो कितनी चीज़ें खरीद सकता है, ये जो शक्ति है इससे भी हम लोग economic development को मेजर करते हैं। उसके बाद आता है मानव विकास। लास्ट में क्या हुआ कि इन सब मेथड को खत्म करके UNDP एक नया मेथड अपनाया जिसको बोलते हैं ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, ठीक है, मानव विकास सूचकांक, UNDP United Nation Development Programme. अब रही बात कि ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स को कैसे मेजर करते हैं, इसके इंडिकेटर क्या क्या हैं, मानव विकास सूचकांक। तो देखिए कि इसके जो इंडिकेटर हैं तीन, बेसिकली तीन इंडिकेटर हैं, शिक्षा, जीवन प्रत्याशा यानी कि एजुकेशन, लाइफ एक्सपेक्टेंसी एंड जीवन स्तर, स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ। देखिए लास्ट ईयर 2019 में जब UNDP ने पब्लिश किया रिपोर्ट ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स का, उसमें इंडिया की जो रैंक है वो 129 है आउट ऑफ 189 कंट्रीज, और इसे पब्लिश किया है दिसंबर 10 2019 में, ठीक है। इससे पहले 2018 में जो है इंडिया की जो रैंक थी वो 130 थी, इंडिया एक पायदान नीचे खिसक गया है। अब बात करते हैं, अच्छा ये एक मतलब कि रिपोर्ट है UNDP का जिसमें ये बताया गया है, देख लीजिए कि हमारे देश में जितने भी राज्य हैं वो उन राज्यों में HDI यानी कि ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स किसका सबसे ज़्यादा है। देखिए सबसे ज़्यादा केरल है, यानी यहाँ के लोग ज़्यादा डेवलप हैं। उसके बाद चंडीगढ़, गोवा, लक्षद्वीप, दिल्ली, अंडमान, पुडुचेरी, हिमाचल, पंजाब। सबसे लीस्ट देख लेते हैं, सबसे लीस्ट है बिहार, ठीक है। ये UNDP का रिपोर्ट है। तो देखिए कि UNDP के हिसाब से ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स के तीन इंडिकेटर हैं। पहला एजुकेशन, लाइफ एक्सपेक्टेंसी, तीसरा स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग। देखिए एजुकेशन में आता है पढ़ाई के वर्ष का औसत, एक 25 साल का इंसान, 25 साल या 25 साल से ज़्यादा का इंसान कितना वक्त स्कूल में बिताया है, यानी कि कितना साल पढ़ाई करी है, उसका एवरेज निकाला जाता है, ठीक है। उसके बाद पढ़ाई के संभावित साल का है कि एक 18 इयर्स का बच्चा यानी 18 साल तक पहुंचने पर एक लड़का या लड़की 18 साल तक की आयु में कितनी बार स्कूल गया है, ठीक है, ये पढ़ाई के संभावित साल। इस तरह से एजुकेशन को कैलकुलेट करते हैं। उसके बाद लाइफ एक्सपेक्टेंसी, जन्म के समय जीवन, मतलब कोई बच्चा जन्म होता है, जन्म लेता है तो कितना साल जिएगा, ये बात जो है लाइफ एक्सपेक्टेंसी में कैलकुलेट किया जाता है। इसी को लाइफ एक्सपेक्टेंसी बोलते हैं। मिनिमम 20 साल होता है और मैक्सिमम 83.5 ईयर्स होता है। स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, किसी देश में जो लोग रह रहे हैं उसकी लिविंग यानी कि जीने का स्तर क्या है, या ग्रॉस नेशनल इनकम या per capita income, इसी को बोलते हैं। अगर देखिए per capita income से स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को कैसे मतलब कि ये कर सकते हैं, मिला सकते हैं। तो देखिए per capita income क्या होता है कि अगर किसी देश में एक इंसान के पास per capita income बढ़ जाता है, यानी कि लोगों के पास पैसे आएंगे, लोगों के पास पैसे आएंगे तो बेसिक नीड्स पे खर्च करेगा, बेसिक नीड्स पे खर्च करेगा तो गरीबी कम होगी, गरीबी कम होगी, जीवन स्तर अच्छा होगा। तो इस तरह से हम लोग ये देख सकते हैं कि standard of living per capita income पर डिपेंड करता है। अब जो एक बेसिक दो टर्म आता है कि economic growth and economic development, इन दोनों को हम बेसिकली किस तरह से डिफरेंस देख सकते हैं। तो देखिए हम कुछ क्वेश्चन के माध्यम से बताते हैं आपको। उच्च आर्थिक समृद्धि और उच्च आर्थिक विकास, ये एक जो सेंटेंस है ये ट्रू है कि फॉल्स है? बिल्कुल ट्रू है कि अगर कहीं हाई economic growth है तो हाई economic development पॉसिबल है, ठीक है। क्योंकि हाई economic growth हो रहा है, इंडस्ट्री लग रही है, तो रोजगार का सृजन होगा, रोजगार का सृजन होगा तो लोगों को जॉब मिलेगी, लोगों के पास पैसे आएंगे, लोगों की गरीबी कम होगी, लोगों की भुखमरी कम होगी, वो अपनी ज़रूरतों पे खर्च करेंगे, उसकी life standard of life अच्छी होगी। तो इसका मतलब यह है कि उच्च आर्थिक समृद्धि से उच्च आर्थिक विकास पॉसिबल है। देखिए उच्च आर्थिक विकास से उच्च आर्थिक विकास, उच्च आर्थिक समृद्धि से उच्च आर्थिक विकास तभी पॉसिबल है जब रोजगार का सृजन हो। अगर रोजगार का सृजन नहीं होगा तो क्या होगा कि लोगों के पास पैसे नहीं आएंगे, पैसे नहीं आएंगे तो लोग गरीब होते जाएंगे और उसकी लाइफ स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ अच्छी नहीं होगी, जीवन स्तर गिरता चला जाएगा। दूसरा पॉइंट आता है कि उच्च आर्थिक समृद्धि और निम्न आर्थिक विकास बिल्कुल पॉसिबल है। यानी कि किसी देश में अगर उच्च आर्थिक समृद्धि हो रही है, यानी कि अगर economic growth हो रहा है तो लेकिन उसमें क्या है, रोजगार का सृजन नहीं हो रहा है, तो रोजगार का सृजन नहीं हो रहा तो economic development कभी नहीं हो सकता। इसलिए उच्च आर्थिक समृद्धि से निम्न आर्थिक विकास पॉसिबल है। क्यों कि अगर हम लोग उच्च आर्थिक समृद्धि हो रही है यानी economic growth हो रहा है, इंडस्ट्रियलाइजेशन हो रहा है, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा टेक्नोलॉजी का यूज हो रहा है, तो टेक्नोलॉजी के यूज से क्या होगा कि रोजगार का सृजन कम होगा, जिससे क्या होगा लोगों के पास पैसे नहीं रहेंगे और उसकी लाइफ स्तर, जीवन स्तर गिरता चला जाएगा, जिससे economic development नहीं हो सकता। तीसरा पॉइंट है कि निम्न आर्थिक समृद्धि। देखिए लेस economic growth से कभी भी हाई economic development नहीं हो सकता है। वो इसलिए नहीं हो सकता है कि अगर economic growth ही कम है, यानी कि जीडीपी में वृद्धि नहीं हो रहा है, per capita income नहीं बढ़ रही है, इंडस्ट्रियलाइजेशन नहीं हो रहा है, रोजगार का सृजन नहीं हो रहा, तो ऐसे केस में economic development कभी नहीं हो सकता। तो ये तीन बेसिक ऐसे पॉइंट्स हैं जिससे ये क्लियर होता है कि कब economic growth, economic development कब होगा और कब नहीं होगा, economic growth से कब economic development होगा, economic growth से कब economic development नहीं होगा। I think आप लोग क्लियर हो गए होंगे कि economic growth से economic development कैसे होता है। देखिए जिन लोगों को जो समझ में नहीं आता है, कोई डाउट्स रह जाता है, तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट कर कर पूछ सकते हैं।
अब आता है बेसिकली, देखिए economic growth में वृद्धि होती है तो नए उद्योगों का विस्तार होगा, रोजगार का सृजन होगा, गरीबी में कमी होगी, मूलभूत सुविधा पर खर्च करेगा लोग और जीवन स्तर में सुधार होगा। और ऐसे केस में अगर economic growth में वृद्धि होती है तो सरकार के पास जो है पैसे आएंगे, सरकार शिक्षा और स्वास्थ्य पर खर्च करेगी। देखिए नोट में एक बात कही गई कि रोजगार का सृजन जरूरी है वरना आर्थिक विकास नहीं हो सकता। मैं अभी पहले भी रिपीट कर दिया था कि जब तक रोजगार का सृजन नहीं होगा आर्थिक विकास कभी नहीं हो सकता। इंडस्ट्रियलाइजेशन हो मगर ज़्यादा टेक्नोलॉजी का यूज ना हो वरना रोजगार का सृजन नहीं होगा, जिससे economic development कभी नहीं हो सकता। economic growth से economic development पॉसिबल तभी है जब रोजगार का सृजन हो। ठीक है, चलिए अब बात यह आती है कि economic growth मात्र से क्या खुशी होती है, खुशी मिलती है? तो ऐसे केस में ये देखा गया कि बहुत सारे developed country like USA, China काफ़ी डेवलप्ड है, वहाँ पे मतलब आर्थिक विकास अच्छी है वहाँ की। ऐसे केस में वहाँ के लोग खुश हैं? तो एक सर्वे के दौरान ये पता चला कि वहाँ के लोग खुश नहीं हैं। तो पता ये चलता है कि खुशी जो होती है वो मेंटल सेटिस्फेक्शन से मिलती है। तो ऐसे केस में ग्रॉस नेशनल हैप्पीनेस की बात करने कही जाने लगी कि अब तो ऐसा डेवलपमेंट करना है जिसमें खुशी भी हो, हैप्पीनेस भी हो, सकल राष्ट्रीय खुशी की बात होने लगी। तो इसका जो है बेसिकली क्या है, चार बातें कही गई कि अगर ऐसी डेवलपमेंट हो तो खुशी हो सकती है। जैसे per capita income, GDP growth बढ़नी चाहिए, गवर्नेंस अच्छी हो, इन्वायरमेंटल कंजर्वेशन हो, कल्चरल डेवलपमेंट हो। Per capita income, GDP growth, दूसरा गवर्नेंस, सुशासन, नीति निर्माण और नीति क्रियान्वयन में सरकार के साथ बाजार और नागरिक समाज, सिविल सोसाइटी, एनजीओ, मीडिया की भूमिका। किसी देश के सरकार जो एक्शन ले, जो रूल या लॉ बनाए, उस रूल या लॉ से या उस एक्शन से जो वहाँ की पब्लिक मार्केट या मीडिया कितना सपोर्टिव है और कितना सेटिस्फाइड है, ये जो दोनों के बीच जो ये रिलेशन होता है, अगर अच्छी हो तो सुशासन है, गवर्नेंस अच्छी है। ठीक है, इसी को बोलते हैं गवर्नेंस। और दूसरा एनवायरमेंटल कंजर्वेशन यानी सतत विकास यानी sustainable development की बात कही गई। एनवायरमेंटल कंजर्वेशन मतलब हम लोगों को ऐसी विकास करनी है जिसमें एनवायरमेंट को कंजर्व के साथ, मतलब कि पर्यावरण संरक्षण के साथ विकास करना है, सतत विकास की बात कही जाने लगी। उसके बाद सांस्कृतिक डेवलपमेंट यानी कल्चरल विकास, जो हमारा जो कल्चर है, जो सांस्कृतिक कल्चर है, जो हमारा वेस्टर्न कल्चर को नहीं अपना के हम लोग अपने कल्चर पर ज़्यादा ध्यान दें। ये चार बात कही गई जिससे ये कहा गया कि हम लोग अगर ऐसी डेवलपमेंट करेंगे तो हम लोगों को हैप्पीनेस मिलेगा। देखिए per capita income में पहले ही बताया कि टोटल इनकम को जब हम टोटल पॉपुलेशन डिवाइड कर देंगे तो per capita income निकल जाता है। उसके बाद inclusive development की बात कही गई, समावेशी विकास यानी विकास की मुख्य धारा में सभी को शामिल कर देना। ठीक है, विकास की मुख्य धारा में सभी को शामिल कर देना। कंडीशन शर्त क्या है, जीडीपी में वृद्धि, लाभ का न्यायसंगत वितरण। देखिए क्या होता है, समाज में हर तरह के लोग रहते हैं, अमीर गरीब। अब विकास जब हो तो ऐसे कंडीशन में इसको भी शामिल किया जाए, इसको भी शामिल किया जाए, न्याय संगत वितरण हो यानी डिस्ट्रीब्यूशन हो, तो इनको भी सामान मिले और इनको भी सामान मिले, ऐसा वितरण होना चाहिए। तो अगर ऐसा हो तो समावेशी विकास, और इस तरह का विकास अगर होगा तो समाज में क्या होगा, समाज में भेदभाव खत्म हो जाएगा, है ना। अगर इस तरह का विकास, समाज में भेदभाव खत्म हो जाएगा, सभी को बैंकिंग सुविधा मिलने लगेंगी। तो अगर ये दो कंडीशन भी फॉलो हो तो it means कि inclusive development है। भेदभाव को समाप्त कर देना, सभी को बैंकिंग सुविधा का लाभ प्राप्त होना, अगर इस तरह से होगा तो समावेशी विकास होगा। अब UNDP के द्वारा विकास कैसा होना चाहिए? सबसे पहला कि जॉबलेस नहीं होना चाहिए, दूसरा र्यूड नहीं होना चाहिए, तीसरा रूटलेस नहीं होना चाहिए और चौथा फ्यूचरलेस नहीं होना चाहिए। जॉबलेस यानी कि ऐसी डेवलपमेंट जिसमें जॉबलेस, बेरोजगारी नहीं होनी चाहिए। ऐसी डेवलपमेंट जिसमें रूट नहीं होना चाहिए। रूट मतलब अमीरों के लिए कुछ और, गरीबों के लिए कुछ और, दोनों के लिए बराबर होना चाहिए। तीसरा रूटलेस नहीं होना चाहिए। रूटलेस मतलब अपनी संस्कृति को, अपने कल्चर को नहीं भूलकर वेस्टर्न कल्चर या दूसरे कल्चर को नहीं अपनाना चाहिए, अपने कल्चर को याद रखना चाहिए और अपने कल्चर को हमेशा फॉलो करना चाहिए। चौथा फ्यूचरलेस नहीं होना चाहिए, यानी कि ऐसी डेवलपमेंट जिसमें कि फ्यूचर का कुछ पता ही नहीं है। एक इंसान है, पढ़ लिख कर बेरोजगार बैठा हुआ है, बेरोजगार है, तो ऐसे केस में क्या है, उसका फ्यूचर अंधकार में है। फ्यूचरलेस डेवलपमेंट नहीं होना चाहिए। देश डेवलप करे तो सबका डेवलप होना चाहिए, इस तरह से नहीं कि फ्यूचर ही नहीं है किसी का। कोई बच्चा पैदा हुआ, पढ़ा 15 साल, 18 साल, 20 साल, 21 साल तक ग्रेजुएशन कर लिया, मास्टर्स कर लिया, उसके बाद उसका फ्यूचर तब भी कुछ समझ नहीं आ रहा, तो it means वो डेवलपमेंट कोई काम का नहीं है। इसलिए UNDP हमेशा सतत विकास, sustainable development की बात करता है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट वो होता है जिसमें development with care of environment होता है, यानी पर्यावरण संरक्षण के साथ जो डेवलपमेंट हो, that is known as sustainable development. इसलिए UNDP जो है इस तरह की डेवलपमेंट की बात करता है। देखिए UNDP के हिसाब से यूनाइटेड नेशन का जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है वो 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है। देखिए पहला है नो पॉवर्टी, दूसरा zero hunger, good health and wellbeing, quality education, gender equality, clean water and sanitation, affordable and clean energy, decent work and economic growth, industry, innovation and infrastructure, reduce inequality, sustainable cities and communities, responsible consumption and production, climate action, life below water, life on land, peace, justice and strong institution. ये 17 गोल है जो 2030 तक, 2030 तक पूरा करने का टारगेट रखा गया है United Nation Development Programme UNDP के द्वारा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। इसको याद रखिएगा, कभी कभी क्वेश्चन पूछा जाता है इससे कि पहला जो है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है या पांचवा कौन सा है, 10वां कौन सा है, इसको याद रखिएगा प्लीज, सॉरी इसको ध्यान में रखिएगा। अब आता है कि हम लोगों ने आज क्या पढ़ा उसका समरी देख लेते हैं। सबसे पहले हम लोगों ने economic growth देखा, जिसमें हम लोगों ने बात करी जीडीपी में वृद्धि, अगर जीडीपी में वृद्धि हो रहा है तो economic growth हो रहा है। दूसरा economic development की बात कही, जीडीपी में वृद्धि प्लस जीवन स्तर में सुधार हो। तीसरा सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात करें, जीडीपी में वृद्धि और कंजर्वेशन ऑफ एनवायरनमेंट हो। चौथा inclusive development की बात करी, जीडीपी में वृद्धि, लाभ का न्यायसंगत वितरण हो। पांचवा ग्रॉस नेशनल हैप्पीनेस की बात कही गई, जिसमें जीडीपी वृद्धि प्लस सतत विकास और कंजर्वेशन ऑफ कल्चर होना चाहिए।
तो ये पांच ऐसी बात हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग है, इसको प्लीज़ आप लोग ध्यान में रखिएगा, आगे क्वेश्चन बन जाता है। देखिए estimated per capita income across India in financial year 2019, ये एक डेटा है जो ये दिखाता है कि हमारे देश में हर राज्य का per capita income प्रत्येक राज्य का अलग अलग है और कौन सबसे टॉप पर है। देखिए सबसे टॉप पर है गोवा, उसके बाद दिल्ली, फिर सिक्किम, चंडीगढ़, हरियाणा, पुडुचेरी और सबसे लीस्ट बिहार, सबसे लीस्ट है बिहार। ठीक है, तो याद रखिएगा सबसे per capita income में सबसे आगे है गोवा और सबसे लीस्ट क्या है, बिहार। तो ये था आज का लेक्चर, पसंद आए तो लाइक कीजिए और पसंद ना आए तो डिसलाइक कीजिए, लेकिन डिसलाइक क्यों किया कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। तो वो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक था economic growth and economic development. Please इसको जो है आप लोग अच्छे से रिवीजन करते रहिएगा, ठीक है। और याद रखिए कोई दिक्कत हो, डाउट्स हो तो मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हैं। Thank you.